ये आकाशवाणी का भोपाल केंद्र है।
ये धुन और सुबह घर घर में गूंजने वाली ये घोषणा किसी परिचय के मोहताज नहीं है। वैसे तो मध्य प्रदेश में आकाशवाणी की शुरुआत 22 मई 1955 में इंदौर से हुई थी, लेकिन मध्य प्रदेश और आकाशवाणी भोपाल के बीच जन्मजात रिश्ता है। दोनों के जन्म में महज 24 घंटों का अंतर है। आकाशवाणी भोपाल की स्थापना 31 अक्टूबर 1956 में एक छोटे से काशाना बंगले से प्रायोगिक स्टूडियो और 200 वॉट के ट्रांसमीटर से हुई थी, जबकि मध्य प्रदेश राज्य की स्थापना इसके एक दिन बाद यानी 1 नवंबर 1956 को। आकाशवाणी भोपाल ने मध्य प्रदेश की स्थापना के दिन से ही यहाँ की विकास यात्रा, संस्कृति, विरासत, साहित्य, संगीत और राजनैतिक घटनाक्रमों को पूरी विश्वसनीयता के साथ बताना और सहेजना शुरू कर दिया था। शायद तभी 1960 में आकाशवाणी भोपाल के श्यामला हिल्स स्थित मौजूदा भवन का शुभारंभ करते हुए तत्कालीन सूचना और प्रसारण मंत्री बीवी केसकर ने कहा था कि रेडियो मध्य प्रदेश के विकास में सहभागी बना रहेगा।
मैं आपको ये पूरी यकीन दिलाता हूँ कि हमारे रेडियो की ओर से मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक और दूसरे प्रगति में जितनी सहायता हो सकती है उतनी हम अवश्य देंगे। मैं आज आशा रखता हूँ कि आज इस शुभ दिन भोपाल इंदौर का रेडियो स्टेशन जो भोपाल राजधानी से मुख्यतः आगे केंद्रित होगा, वो मध्य प्रदेश की सेवा में दिन ब दिन आगे बढ़ता जाएगा।
भोपाल ने जब दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में दुनिया की सबसे भीषण आपदा गैस त्रासदी का सामना किया, तब भी आकाशवाणी ने यहाँ के लोगों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर इस भयावह दुर्घटना का सामना किया। गैस त्रासदी के दौरान मोर्चा संभालने वाले और अब सेवानिवृत्त कार्यक्रम अधिकारी चित्रेंद्र स्वरूप राजन बताते हैं कि आकाशवाणी भोपाल ने मौके पर जाकर जुटाए गए तथ्यपरक समाचारों और जन सरोकारी कार्यक्रमों से न केवल लोगों का मनोबल बढ़ाया, बल्कि सही समय पर मदद पहुँचाने में भी अहम भूमिका निभाई।
जहाँ तक आकाशवाणी भोपाल की उपलब्धियों का सवाल है, कुछ चीजें ऐसी हैं जिनको स्वर्ण अक्षरों में लिख सकते हैं। जैसे भोपाल गैस ट्रेजेडी के समय जो आकाशवाणी भोपाल ने काम किया था वो अविस्मरणीय है। एक तो नॉन स्टॉप ट्रांसमिशन रहा था, दूसरा जो मानव का विकास सीरियल था उसका उर्दू अनुवाद आकाशवाणी भोपाल ने बनाया था इंसानी इर्तिका के नाम से। ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी कि लखनऊ ने छोड़ दिया था, गोरखपुर ने छोड़ दिया था, हैदराबाद ने छोड़ दिया था, आकाशवाणी भोपाल ऐसे में आगे आया।
गैस त्रासदी के दौरान आकाशवाणी भोपाल के संतुलित कवरेज की सराहना राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर हुई थी। भोपाल केंद्र ने हमेशा ही अपने नवाचारों से खूब नाम कमाया। करीब तीन दशक से ज्यादा समय से भोपाल केंद्र की इस यात्रा के साक्षी और वर्तमान में वरिष्ठ उद्घोषक अनिल मुंशी बताते हैं।
लोक रुचि के प्रसारणों में आकाशवाणी भोपाल हमेशा अग्रणी रहा है। उन्नीस में देश में पहली बार फरमाइशी फिल्मी गीतों के फोन इन कार्यक्रम का सजीव प्रसारण यहाँ से शुरू हुआ और आज भी जारी है। 1999 में मध्य प्रदेश विधानसभा चुनावों का रियल टाइम पूरी अवधि का सजीव प्रसारण मतदान मध्य प्रदेश और मतगणना मध्य प्रदेश, वो भी हर जिले से एक मील का पत्थर है। आज पूरे देश के आकाशवाणी केंद्रों से प्रसारित हो रहा श्री रामचरितमानस गान वर्ष 1973 में मूलतः आकाशवाणी भोपाल से ही आरंभ हुआ था।
हाल ही में कोरोना संक्रमण के दौरान प्रादेशिक समाचारों का घर से प्रसारण कर भोपाल के प्रादेशिक समाचार एकांश ने ऐसी मिसाल कायम की जिसकी प्रसार भारती के तत्कालीन सीईओ शशि शेखर वेम्पति सहित अन्य आला अधिकारियों ने भी जमकर सराहना की थी।
हो सकता है अब रेडियो सेट के जरिए आकाशवाणी भोपाल से जुड़ने वाले श्रोता कम हों, लेकिन news on AIR app, YouTube, Twitter और फेसबुक जैसे सोशल मीडिया माध्यमों के जरिए नई पीढ़ी तेजी से रेडियो से जुड़ रही है। इसलिए छह दशक बाद भी मध्य प्रदेश के साथ साथ आकाशवाणी भोपाल की यह यात्रा लगातार कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ रही है। संयुक्ता बनर्जी के साथ संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।